आज मैं आपको बताऊंगा आप किस तरह Windows 10 Laptop में Sync Center किस तरह Open कर सकते हैं अगर आप Sync Center एक्सेस करना चाहते है Windows 10 Laptop में तो आपको उसके लिए Type Here to Search में Type करना पड़ेंगा Control Panel Control Panel Type करने के बाद आपको यहाँ पर Control Panel दिखाई देंगा उसे Open करना है आपको उसके बाद यहाँ पर आपको Right Sight में View by Category पर किलिक करना है और Large Icons सेलेक्ट करना है फिर यहाँ पर आपको जो है Sync Center दिखाई देगा यह यहाँ आप देख सकते हैं दिखाई दे रहा है Sync Center आप यहाँ से Sync Center उपन कर सकते हैं आपको इस पर किलिक करना है तो आप देख सकते हैं Sync Center उपन हो गया है तो इस तरह से आप Windows 10 लैप्टॉप में Sync Center उपन कर सकते हैं और अब मैं इसे Close कर देता हूँ आपको आपको मेंज़ी कर दो 2